जैहिंद मेरे प्यारे साथी इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ BSF Head Constable Ministerial और ESA स्टैनों की भरती के बारे में और इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा इसके Physical के बारे में और इसके Documentation के बारे में क्योंकि आप सभी को बताए कि आप First Face में इसका Written Examination Conduct ना करवागी इसका Physical and Documentation कंप्रीट करवाए जाएगा तो इसमें क्या क्या आपका होना है क्या हाइट होनी चाहिए क्या वेट होनी चाहिए क्या सीना होना चाहिए दौड होगी नहीं होगी इन सभी सवालों के जवाब आपको मिलेंगे साथी में ये भी क्लियर हो जागा कि कौन-कौन से डोकुमेंट्स की आपको आवशकतास में पढ़ने वाली है तो वीडियो को लास तक जरूर देखिएगा ताकि आप सभी को पूरी इंफॉर्मेशन मिल पाए वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शिर करके चैनल को सब्सक्राइब करने और बेल आइकन पर प्रेस करने तकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट कर नॉटिफिकेशन आपको इसी तरीके से सबसे पहले मिलता रहे तो देखिए सबसे पहले मैं आप सभी को क्लियर कर दूँ कि यहाँ पर थर्ड वीक में स्टार्ट होने वाला यानि दिसमबर थर्ड वीक में आपका फिजिकल स्टार्ट हो जाएगा पर दौड, हाई जंप, लॉंग जंप, वो सारी चीज़ें नहीं होगी, केवल आपकी नाप तोल होगी, PST का यही मतलब होता है, आपको पूरे नौटिफिकेशन में, PET यानि की फिजिकल एफिसेंसी टेस्ट कहीं भी देखने के लिए नहीं मिलेगा, तो दौड नहीं होग पहले PST होता है, फिर आपका डौकमेंटेशन हो, तो यह बड़ा इशू आपके लिए नहीं है, अब देखें, मैं बात करूँ कि PST में होगा क्या-क्या, तो PST में अगर मैं बात करूँ जो नोटिफिकेशन में आपको आपकी मापतोल बताएगी है, कि कितनी आपकी मापत सब्सक्राइब करते हैं, तो उनकी 105 cm यहां पर लंबाई होनी चाहिए, साथ ही में ऐसी महिला जो की ST काटिगरी से वलंग करते हैं, उनकी 150 cm लंबाई यहां पर होनी चाहिए, तो यह तो रहता है, आपका PST इसमें अगर मैं बात करूँ तो female candidate के लिए height के अलावा cable बजन म वो आपकी लंबाई के ratio में होना चाहिए, उसके लिए मैं आप सभी को telegram पे एक PDF प्रवाइड करा दूँगा, जिससे कि आपको यह clear हो जाएगा, कि आपकी लंबाई के according कितना आपका weight होना चाहिए, तो telegram का link मैंने video का description में दे दिया है, आप उसे join जरूर कर लेना, अब अगर मैं प्रोसों की बात करूँ तो लंबाई के साथ साथ आपका सीना ना पजाता है, तो सीना की अगर मैं बात करूँ तो सभी category के लिए 77 से 82 cm होना चाहिए, वहीं पर male candidate जो ST category सो belong करेंगे, उन्हें 1 cm की छूट दे जाएगी, और 76 से 81 cm सीना आपका होना चाहिए, तो य यानि कि सभी documents आपके वहाँ पर verify किये जाते हैं, जो भी आपने application form में mention किये हैं, और जो भी documents लगाएं, जो qualification आपने बताईए, वो सभी चीज़ें वहाँ पर verify की जाएंगी, अब जैसे कि मान के चलिए, अगर आपने किसी भी reserve category में relaxation लिया है, और आपने उसमें बताया कि मैं ST category से belong करता हूँ, तो आपके पास ST का certificate होना चाहिए, अब अगर मैं आपको complete documents के बारे में बता हूँ, तो सबसे पहली बात आती है ID proof की, यानि कि आपके पास कोई भी एक ballot ID proof होना चाहिए, जिसमें आपका photo लगा होना चाहिए, जैसे कि आपका DL हो सकता है, driving license हो, या पैन कार्ड हो, आधर कार्ड हो, ये सारी चीदे या voter ID हो, तो ये आपके पास होना चाहिए, साथ ही में कम से कम 10 photo आपको अपने साथ carry करके ले जाने है, जब भी आपका physical हो, तो ये हो गई आपके सबसे starting वाली documents की बात, इसके अलावा अगर मैं बात करूँ, तो देखिए आपका matriculation certificate होना चाहिए, जिससे आपकी date of birth confirm होती है, यानि कि date of birth के लिए जो certificate होता है, केबल आपका 10th का जो passing certificate होता है, उसी के according आपकी ace देखी जाती है, तो आपके पास 10th की passing certificate होना चाहिए, और mark seat वगरा या सनद अलग अलग दोनों हैं, दो certificate है, तो दोनों आपके प दोनों ही अलग-अलग आपके पास होनी चाहिए, साथ ही में आपके पास domicile certificate होना चाहिए, यानि कि जिस राज जिसे आप बलोंग करते हैं, वहां का निवास प्रवाणपत्र आपके पास होना चाहिए, इसके अलाब अगर मैं बात करूं, तो cast certificate होना चाहिए, अगर आप किसी अधर documents की आपको ज़रुवत नहीं पढ़ती, बट अगर आपने जैसे NCC लगा रखा है, तो NCC आपके पास होना चाहिए, अगर आपने अपने सना तक यानि regression degree वाले अगर documents लगा दी है, तो वह भी वहां पे आपको चाहिए, यानि कि अगर additional अपने कोई certificate use गया है, त बाकी का अगर आपने application form fill करने में कोई mistake कर दिया, तो आप उसके लिए एक affidavit भी वनवाके ले जा सकते हैं, court से वह 150 रुपे का आपका affidavit वन जाता है, यह गलती से हमारा ऐसा लिग गया है, और बाकी का यह same है, तो उसके according आप ले जाएं, और बाकी का अगर आपकी आ आपने जो भी documents अपने application form में form fill करते time लगाए हैं, वो सभी documents आपके होने चाहिए, ID proof होनी चाहिए और आपके वास photo होने चाहिए, यही सारी चीज़ वहाँ पे आपसे ली जाएंगी, बाकी का देखे हायट चेस वगरा आपकी fix होनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि थोड़ा कम चल जाए ज्यादा चल जाए और वो नापने वाले के उपर भी depend करता है कि कोई कोई बहुत जादा टाइड नापता है तो उसमें थोड़ी आपकी कम भी बैठ सकती है, अगर कोई normal नापता है तो आपकी पूरी complete सीना जैसे होता है या लंबाई होती है, तो वो आपकी complete बै रही है कि आप सभी का यहाँ पे पहले PST हो गया, इससे क्या रहेगा कि आप सभी को written examination में बैठने का मौका मिलेगा, हालांकि पहले भी मिलता लेकिन बहुत सारे candidate को physical में मौका नहीं मिलता, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि head constable के लिए केवल 30 गुना candidate को qualify किया जाता, और अभी बहुत सारी चीज़े चेंज हो गई हैं, तो इस सब का benefit आपको लेना है, और आपको time भी मिल रहा है अपने exam की तयारी करने के लिए तो आप अपने exam की तयारी कर सकते हैं, साथी में typing वगरा की जो भी तयारी है आप उससे continue करते रहेगा, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सबस्क्राइब कर लेना और वेल आइकन पर प्रेस कर लेना तकि फ्यूचर में हर एक अप्डेट का नोटिफिकेशन आपको इसी तरीके से सबसे पहले मिलता रहे, साथी मैं हाइट का अगर और वेट का आपको जानना है कि कितना होन चाहिए तो लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, टेली गराम चैनल को जरूर जॉइन कर लेना मिलिंगा अगली वीडियो में, सा थैंक यूफो वाचिंग, जैहें जैवारत आपको टाइम भी मिल रहा अपने एक्जाम की तैयारी करने के लिए तो आप अपने एक्जाम की तैयारी कर सकते हैं, साथी मैं टाइपिंग वगरा की जो भी तैयारी आप उसे कंटिन्यू करते रहेगा वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वेल आइक पर प्रेस कर लेना तक कि फ्यूचर में हर एक अब्डेट कर नोटिफिकेशन आपको इसी तरीके से सबसे